हेलो स्टेड़ें, हैस्टेक आज इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में रिलेसेन बीटीन ओपरेटर्स के बाराम देखेंगे जोकी मोस्ट इंपर्टेन है जोके ओपरेटर्स आपको पूछे जाते हैं ठीक है? तो पहला आमें पूर्फ करना E equal to 1 plus delta पूर्फ करने के लिए सबाता है ठीक है? तो बात करेंगे E equal to E equal to 1 plus delta और आपको ऐसे पूछ सकता है delta equal to E minus 1 ठीक है? आपको यह भी पूर्फ करने के लिए दे सकता है ता आप कैसे पूर्फ कर होगे देखते हैं? लिको we have delta fx is equal to क्या आपको पता है? fx plus h minus fx आपको पता है na? delta fx यहनी forward differential operators में आपने पढ़ा है कि delta fx is equal to होता है fx plus h minus fx ठीक है? अब क्या करो? we know that हमें क्या पता है? we know that by shifting operator shifting operator से आपको क्या पता है? कि shifting operator में पढ़ा था है e fx equal to fx plus h यह हमने shifting operator पढ़ा था है तो जब इस shifting operator में पता है e fx equal to fx plus h यानि fx plus h के ज़िए पर क्या लिखते हम लोग e fx यहने हम लोग क्या लिखेंगे? delta fx is equal to e fx minus fx अब कुछ ने की है बस हम shifting operator का यूज के हैं जो कि fx plus h equal to e fx होता है और यहाँ पर हमने पूट कर दिया है अब देखो दोना तरफ fx common कर लो e minus 1 fx होगा और इधर क्या है? delta fx और fx हट जाएंगे? कटेंगे नहीं कटाना नहीं है ठीक? बस हट जाता है तब कमी जाएगा e minus 1 या आप ऐसे भी लिख सकते हो e equal to 1 plus delta तो यह आपका first operation proof है second operators की बात करते हैं जो कि देता हम है second operators आपका delta equidistance 1 minus e inverse ठीक है? और ऐसे भी दे सकता है e inverse minus 1 sorry e inverse equidistance 1 minus nebula nebula equidistance 1 minus e inverse या e inverse equidistance 1 minus 11 उसने करना है यह भी बहुत सिंपल है बस आपको पता आने चाहिए we have know that nebula is equal to क्या होता है? f x minus f x minus h ठीक है? और हमें पता है क्या पता है? कि e inverse f x is equal to होता है f x minus h यह आपको तभी पता है जब हम आप मेरे वीडियो को पिछले वीडियो देखा होगा पिछले वीडियो में हमने backward differential operator के बात की थी और उसके पहले forward और उसके पहले shifting और shifting के बाद ही हमने inverse का बात कह था ठीक है तो आप जाकर पहले playlist में बीडियो को देखें search करें आप देखर होगा तो आपको पता चलेगा e inverse f x is equal to f x plus sorry f x minus h यह किसका होता है e inverse का यानि shifting operator inverse जो shifting है वो उसका inverse operators e inverse denote करता है और हमें पता है f x minus h equal to inverse f x यानि f x जहांपे है f x minus h यहांपे क्या output कर सकता हम लोग देखें नेबला इसकोड़ो f x minus e inverse f x ठीक है तब नेबला इसकोड़ो का जाएगा f x कामन कर लो sorry यहांपे f x तो है ना f x है ठीक है यहांपे जब कामन को e minus e inverse f x और f x अपेस हट जाएंगे तो क्या बजाएगा आपको नेबला equidistance e minus e inverse यह आपका proof हा ठीक है यह आपको ऐसे भी लिखें तो e inverse इकल टू 1 minus नेबला ओके दो अपरेटर्स हमने प्रूफ करते हैं दो अपरेटर्स के बीच के relationship निकलते हैं हमें अभी और 5 और 6 operators हैं जो कि प्रूफ करना है जो कि प्रूफ करेंगे हम और नेस्ट वीडियो में ठीक है नेस्ट वीडियो में हम बात करेंगे 3rd और 4th और 5th operators के relation के बारे में और वो तो important ही important है ठीक है मिलते हैं नेस्ट वीडियो में बाई बाई टेक क्यार